Hello friends, welcome back to my channel. So today we will learn about the economic importance of poppy या जिसे फ्रेंड्स हम OPIUM plant भी बोलते हैं। इसे हम हिंदी में अफीम या पोस्ट भी कहा जाता है अलग अलग जगह पर। मोस्टली इसका अफीम जो नाम है वो फेमस है। सो फ्रेंड्स जो POPPY प्लांट होता है इसका बॉटनिकल नेम है पैपेवर सोमिनिफेरम, जो पैपेवरेसी फैमिली से बिलोंग करता है। अगर फ्रेंड्स आप फैमिली पैपेवरेसी के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो इस फैमिली की ऑल ओवर डिटेल्स मैंने ऑलरेडी ही एक वीडियो में पढ़ा रखी है या डाल रखी है वीडियो। सो अगर आप देखना चाहें तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसकी लिंक डाल रखी है, तो आप देख सकते हैं। Now friends, इस प्लांट का जो पार्ट होता है जिसे हम यूज़ में लेते हैं वो होती है actually unripe capsule. So capsule is a type of fruit. आपने ऑलरेडी लोअर स्टैंडर्ड में क्लासिफिकेशन ऑफ फ्रूट्स पढ़ा है, जिसमें फ्रेंड्स अलग अलग टाइप्स के आपने फ्रूट्स पढ़े होंगे, जिसमें कैप्सूल है, ड्रूप है। Then हमने पिछली वीडियोस में जब सीरियल्स और पल्सेस के हमने पढ़े थे तो फ्रेंड्स वीट, राइस, उनके अंदर caryopsis type of fruit present था। सो सेम वैसे ही जो POPPY प्लांट्स होते हैं उनके अंदर capsule type of fruit present होता है, from which latex based drug morphine is extracted. और इस फ्रूट में से फ्रेंड्स एक लेटेक्स या जिसको आप जूस भी बोल सकते हो वो एक्सट्रैक्ट होता है, और उस जूस में से या उस लेटेक्स में से क्या होता है, ड्रग मॉर्फिन एक्सट्रैक्ट होता है। It means ये जो ड्रग्स होते हैं, मॉर्फिन बहुत फेमस वर्ड है, तो जो ड्रग मॉर्फिन है वो इस लेटेक्स के थ्रू ही एक्सट्रैक्ट किया जाता है, किसमें से, उस फ्रूट में से। नाउ जो द ड्राइड जूस कह सकते हैं फ्रेंड्स इसको, या लेटेक्स होते हैं, वो अनराइप कैप्सूल्स uh, में से ही क्या करते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं और इसको uh, अलग अलग इंडस्ट्रीज में यूज़ करते हैं। Then the incisions are made on the ripe capsule. So incisions आपको पता है फ्रेंड्स, जो छोटे छोटे कट्स होते हैं ड्यूरिंग सर्जरी, जो स्किन पर भी कट लगाते हैं उसको भी इंसीजन बोलते हैं। तो सेम वैसे ही जो अनराइप कैप्सूल होते हैं, it means unripe fruits जो होते हैं प्लांट पर, उसके ऊपर छोटे छोटे इंसीजन्स आ जाते हैं अपने आप नेचुरली। It means छोटे छोटे कट्स आ जाते हैं और जिसके अंदर से फिर क्या होता है, जो जूस होता है, जो लेटेक्स होता है वो रिलीज होता है। After the fall of petals, it means एक स्टेज आती है उस प्लांट की जिसमें पेटल्स जो होते हैं, जो पंखुड़ियाँ होती है उसकी कलरफुल पेटल्स, वो क्या होते हैं प्लांट के, फ्लावर के, वो गिर जाते हैं एंड then उन इंसीजन्स में से, कट में से, फ्रूट में से क्या होता है, लेटेक्स बाहर आता है। The crude latex, तो क्रूड मीन्स आपको पता है फ्रेंड्स, जो कच्चा कच्चा जो लेटेक्स होता है, जो ड्राइड जूस होता है, उसके अंदर resins, oils, alkaloids including morphine and codeine, ये दोनों फ्रेंड्स क्या है, ड्रग्स है, तो ये सब उस लेटेक्स में से या जूस में से आ, बाहर आता है। It means उस जूस में ये सब चीज़ें प्रेजेंट होती है। Then friends जो लेटेक्स होता है इसके अंदर नारकोटिक एंड सूटिंग सूदिंग प्रॉपर्टीज़ होती है तो आपको इसका मतलब बहुत अच्छे से पता है। Narcotic and soothing properties means इसमें नशीले पदार्थ होते हैं। नशे वाली जितने भी सब्सटेंसेस होते हैं वो प्रेजेंट होती है। लाइक मॉर्फिन कोडीन ये सब जितने भी ड्रग्स हैं, वो सारे ही नारकोटिक्स ड्रग्स होते हैं ओके एंड फ्रेंड्स ये जो होते हैं वो कहाँ पर यूज़ आते हैं? नर्वस स्टिमुलेंट होते हैं। इट मीन्स ये बहुत सारे मेडिसिनल यूजेस भी होता है इनका। एंड नर्वस स्टिमुलेट मतलब साफ़ बात है कि हमारे नर्वस सिस्टम पर आ, क्या करता है? आ, असर करता है या अफेक्ट करता है। जिससे हमें नींद भी आती है and it relieve spasm so spasm friends पता है कभी कभी अचानक एक तरह से हम कह सकते हैं मरोड़ उठना। कभी कभी हमारे जो मसल्स होते हैं उसमें मरोड़ आ जाती है, अचानक एक मूवमेंट की वजह से हम हमारे मसल्स को कंट्रोल नहीं कर पाते। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है, इस लेटेक्स के अंदर इन सारी चीज़ों की प्रॉपर्टीज़ होती है। देन फ्रेंड्स लार्ज क्वांटिटी में अगर हम इसको ऑब्टेन करें या हम इसको लें तो ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही इंजरियस होता है एंड इवन लीथल होता है। इट मीन्स डेथली इससे डेथ भी हो सकती है। देन फ्रेंड्स इससे ऑयल भी एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं एंड ये ऑयल जो होते हैं POPPY सीड्स में से इट मीन्स जो POPPY प्लांट के जो सीड्स होते हैं उसमें से ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है जिसकी मेडिसिनल वैल्यू है। मेडिसिन में बहुत सारी जगह यूज़ होता है। देन फ्रेंड्स ये हर्ब होती है इट मीन्स हर्बेशियस प्लांट होता है। बुशेस होती है स्ट्रक्चर झाड़ियाँ होती है इसकी और इसका जो नेटिव प्लेस है नेटिव मीन्स आपको पता है जो प्रॉपर जो जहाँ पर ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है वो है friends West Asia western side में and is grown in India China and Asia Minor so India China और सो फ्रेंड्स ये जो एशिया माइनर जो वर्ड है एक्चुअल में ये एक बहुत बड़ा पेनिनसुला है वेस्टर्न एशिया का, जिसको एनाटोलिया भी बोलते हैं। एंड अगर हम फ्रेंड्स आज के टाइम की बात करें मॉडर्न डे में इसको हम टर्की कह सकते हैं। मोस्ट पार्ट जो है एशिया माइनर का, वो कहाँ पर आता है? वो टर्की में आता है। तो यहाँ सब जगह फ्रेंड्स वर्ल्ड में वर्ल्ड में ये हर्ब इट मीन्स जो POPPY प्लांट है वो ग्रो होता है। और इंडिया में ये प्लांट्स कहाँ पर कल्टीवेट होते हैं, कहाँ पर ग्रो होते हैं? UP that is Uttar Pradesh, Punjab, Rajasthan and Madhya Pradesh. Okay friends, so it was a small and easy topic and that was OPIUM plant या फिर POPPY plant. Okay, so if you find any doubt related to this topic then you can ask me in the comment box, and please friends, if you like this video then please do share with your friends also. So stay connected with my channel. Thank you friends, bye.